Hello everyone, welcome to my channel Wheel of Fortune 1111। मैं हूं आप सबकी Tarot card reader and healer Purba Ghosh. कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप सब बहुत अच्छे हो गाइस। आज की जो वीडियो है वो मंथली प्रेडिक्शन होगी। हम देखेंगे SEPTEMBER 2024 आपके लिए कैसा रहेगा, ठीक है। क्या होंगे आपके लाइफ में in terms of your love life, career, money, family, health etcetera. Detail में जानेंगे, यूनिवर्सल गाइडेंस भी देखेंगे इस नए महीने के लिए। ओके, सो एक टाइमलेस रीडिंग है, जनरल रीडिंग है, आप सभी के लिए है, आप सब इसे देख सकते हो। आज आपके ज़ोडिएक साइन के अकॉर्डिंगली हम प्रेडिक्शन करने वाले हैं। सो आपको अपना सन, मून या राइजिंग साइन चूज़ करना है, या फिर आप अपने एक से ज़्यादा साइन के लिए भी प्रेडिक्शन को देख सकते हो, ठीक है। लाइक अगर आप सन साइन के अकॉर्डिंगली देख रहे हो तो मून साइन के अकॉर्डिंगली भी रीडिंग को देख सकते हो, ठीक है। तो सन साइन, मून साइन या राइजिंग यानी कि एक्सेंडेंट साइन आपका जो है वो आपको चूज़ करना है, ठीक है। आज अगर आपको अपनी कोई भी राशि नहीं पता या आपके कल्चर में एस्ट्रोलॉजी फॉलो नहीं करी जाती है तो आप इंट्यूटिवली नंबर वन या नंबर टू में से कोई भी एक नंबर चूज़ कर सकते हो, ठीक है। सो फर्स्ट ग्रुप में we have Aries, Sagittarius, Taurus, Aquarius, Gemini and Pisces. So अगर आपका सन, मून या राइजिंग साइन मेष, धनु, वृषभ, कुंभ, मिथुन या मीन में से है तो आपको ग्रुप वन चूज़ करना है, ठीक है। और अगर आपके सन, मून या rising Leo, Virgo, Capricorn, Libra, Cancer या स्कॉर्पियो यानी कि सिंह, कन्या, मकर, तुला, कर्क या वृश्चिक है तो आपको ग्रुप टू चूज़ करना है, ठीक है। और number one, number two intuitively भी आप चूज़ कर सकते हो। पेड पर्सनल रीडिंग्स की बुकिंग्स अभी ओपन है, सो पेड पर्सनल रीडिंग्स के लिए energise gemstones, crystals, remedies, bath salts, online tarot classes, online candle course के लिए आप मुझे गिवन व्हाट्सएप नंबर पर, इंस्टा आईडी पर कांटेक्ट कर सकते हो। सारे कॉन्टैक्ट डिटेल्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। व्हाट्सएप नंबर आपको मेरे वीडियो के स्क्रीन पे भी दिख रहा होगा, तो ज़रूर आप मैसेज कर सकते हो कोई भी सर्विसेज को अवेल करने के लिए। सो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट कर लेते हैं हम आज की रीडिंग को। हेलो ग्रुप नंबर वन, अगर आपने अपने सन, मून या राइजिंग साइन के अकॉर्डिंगली या फिर इंट्यूटिवली ग्रुप नंबर वन को चूज़ किया है तो देख लेंगे कि ये SEPTEMBER का नया महीना आपके लिए कैसा रहेगा, क्या-क्या चीज़ें होंगी आपके लाइफ में, डिटेल में जानेंगे। तो जब तक मैं रीडिंग स्टार्ट कर रही हूँ आप लोग प्लीज़ पॉजिटिव रहिएगा। Let's see.
We have the Devil. Wow. We have Nine of Wands. We have Ten of Cups. We have the World. We have Knight of Swords. Bottom deck से भी दिखाना चाहूँगी आप लोगों को। We have Two of Cups. Wow, great energies. Group number one, September का महीना आपके लिए कैसा साबित होगा, क्या होने वाला है आपके ज़िंदगी में, क्या आकर्षित कर रहे हो आप, क्या किस्मत में है आपके इस नए महीने, चलिए डिटेल में जानते हैं। सबसे पहली चीज़ मुझे यहाँ दिख रहा है ग्रुप नंबर वन, प्रेजेंट में आप बहुत सारे ऐसे चीज़ों के साथ जुड़ चुके हो जिससे आप निकलना चाहते हो। आपको बहुत सारी जगहों में डायरेक्शन चाहिए, बहुत सारी सिचुएशन को लेकर आप कुछ अपना डिसीजन बनाना चाहते हो, लेकिन उस डिसीजन को आप बना नहीं पा रहे हो। पेंडिंग में आपके लाइफ में बहुत सारी चीज़ें हैं जो पेंडिंग में चल रही है, जिसके लिए ना आप आगे बढ़ पा रहे हो ना पीछे हट पा रहे हो, बीच में अटके हुए हो। एंड कुछ कुछ चीज़ें आपको ऐसा लग रहा है कि बंदिशें बन चुकी है और वो बंदिशें आपको कहीं ना कहीं टॉक्सिसिटी दे रही है जिससे आप निकल भी नहीं पा रहे हो और चाहते हो कि वो टॉक्सिक चीज़ें पॉजिटिविटी में बदल जाएं, अच्छी में बदल जाएं, लेकिन वो भी बदल नहीं रही है और निकल भी नहीं पा रहे हो, तो करना क्या है। सो कहीं ना कहीं एक स्ट्रैंगल्ड लाइफ आप करंटली लीड कर रहे हो group number one. And definitely मुझे यहाँ दिख रहा है कि आपको अपने लाइफ को लेकर अभी बिल्कुल क्लैरिटी नहीं मिल पा रही है कि ज़िंदगी किस ओर जा रही है, प्यार किस ओर जा रहा है, करियर किस ओर जा रहा है, क्या होने वाला है, कैसे सब कुछ मैनेज करेंगे। सो कहीं ना कहीं आप टेंशन में डेफिनेटली हो, ठीक है, because you are not getting any direction और सपोर्ट। मतलब जैसा मन चाह रहा है ना उसके अकॉर्डिंगली कुछ हो नहीं पा रहा है, कुछ एग्जीक्यूशन नहीं हो पा रही है। तो प्रेजेंट की आपकी एनर्जी मुझे इस तरह से नज़र आ रही है। ओके, ऑलराइट, सो ये चीज़ मुझे कहीं ना कहीं दिख रही है। बट मुझे यहाँ दिख रहा है कि सितंबर मंथ आपके लिए ना बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होगा, क्योंकि सबसे पहली चीज़ मुझे यहाँ दिख रही है कि रिलीफ आपको मिलेगी, ठीक है। आपको रिलीफ मिलते हुए नज़र आ रही है। लाइक जो जो चीज़ों के लिए परेशान हो रहे हो अभी, अभी रास्ता नज़र नहीं आ रहा है, ठीक है, क्लैरिटी नहीं मिल रही है या चीज़ें स्टेबल नहीं हो रही है आपके लाइफ की, वो स्टेबल होगी। तो कोई अगर प्राइवेट जॉब कर रहे हो या कोई टेम्पररी जॉब या काम कर रहे हो, वो आपका परमानेंट बन जाएगा, ठीक है। किसी रिश्ते में आपके उतार चढ़ाव आ रहा है, सेपरेशन हुआ है, ब्रेकअप हुआ है, तो वो चीज़ आपकी ठीक हो जाएगी, झगड़े ठीक हो जाएंगे, रिश्ता फिर से शुरू हो जाएगा सही तरीके से, लवर का, पार्टनर का सपोर्ट मिलेगा, घर वालों से दूर हो, कोई प्रॉब्लम चल रही है उनके साथ आपकी चीज़ें you know settle हो जाएंगी, झगड़े, इश्यूज, मिसअंडरस्टैंडिंग्स क्लियर होगी।
ठीक है। कहीं पे शिफ्ट करने का मन में डर है या किसी जगह को छोड़ के जाना नहीं चाहते हो बट लग रहा है कि जाना ही पड़ जाएगा, तो उसमें हो सकता है आपको गुड न्यूज़ मिले और आपको वो जगह छोड़ के ना जाना पड़े। या फिर ऐसा हो सकता है कि अगर कहीं दूसरे सिटी, कंट्री, स्टेट में जाना चाह रहे थे, पॉसिबल नहीं हो पा रहा था, तो वो पॉसिबल हो जाएगा, जैसे कि वीज़ा मिल जाएगा, ठीक है, या फिर प्रमोशन मिलेगा तो ट्रांसफ़र होगा तो जा पाओगे। मतलब बेसिकली जो मन की इच्छा है कि मैं रहूँ या जाऊँ, वो चीज़ें होने लगेंगी, ठीक है। तो वो जिसके चलते आपको रिलीफ मिलेगा कि उफ ओके, हम इतना ही सोच रहे थे, इतना ज़्यादा ओवर थिंक कर रहे थे, चीज़ें हो रही हैं धीरे धीरे, ठीक है, जैसा हम चाह रहे हैं वैसा धीरे धीरे हो रहा है। तो आपको एक सुकून भरी सांस आप ले पाओगे September के महीने में, ठीक है। न्यू बिगनिंग आपके लाइफ में डेफिनेटली हो रही है। वर्ल्ड कार्ड दिखा रहा है आपका एक पूरा स्टेट ख़त्म हो गया, एक दूसरे स्टेट में एंट्री, एक दूसरे फेज़ में आपका लाइफ का शुरुआत, ठीक है। एंड इस मंथ से, September मंथ से आप बहुत हाइपर एक्टिव रहेंगे, ठीक है। September मंथ से आपका जो भी चीज़ में काम है, जो भी चीज़ में आप एनर्जी इन्वेस्ट करते हो, वो डबल हो जाएगा। करियर में ज़्यादा मेहनत करेंगे आप, ठीक है। पैसा कमाने में ज़्यादा दिमाग लगाएंगे आप, प्यार भी करोगे, अगर किसी रिलेशनशिप में भी हो, सिंगल भी हो, प्यार करने का ज़्यादा मन करेगा, रिश्ते निभाने का ज़्यादा मन करेगा, ठीक है। तो एक्टिव रहोगे बहुत ज़्यादा कि मुझे लाइफ में जो चाहिए उसे मुझे छीनना है, उसे मुझे पाकर रहना है, ठीक है। मैं डेस्टिनी के भरोसे नहीं बैठ सकता, नहीं बैठ सकती। तो इतना ज़्यादा एनर्जेटिक आप फील करेंगे। मार्स की एनर्जी आपके लाइफ में September मंथ से एक्टिव हो रही है, ठीक है। तो आप हमेशा कुछ ना कुछ करना चाहोगे, अपने आप को बिजी रखना चाहोगे, घूमना चाहोगे, काम करना चाहोगे, मेहनत करना चाहोगे, ठीक है। लाइक जो आप, जिसके लिए आप डिज़ायर रखते हो उसे आप पाने की पूरी कोशिश करोगे September मंथ में। एंड कहीं ना कहीं आपको यूनिवर्स की तरफ से September के महीने में हेल्प भी मिलेगा टू अचीव that thing. और बड़ी चीज़ है कि जो टॉक्सिसिटी है या जो इश्यूज़ है, कहीं पे फंसे हो, किसी एलिगेशन में फंसे हो, उससे निकल रहे हो, ठीक है। ये भी दिख रहा है यहाँ पर। और यू आर मूविंग अहेड, ठीक है, आगे बढ़ रहे हो, आगे बढ़ने की एनर्जी यहाँ पर बहुत ज़्यादा है, ठीक है, क्योंकि टू ऑफ कप्स आया है, ठीक है, उसके बाद एम्प्रेस है, तो आपको हेल्प बहुत ज़्यादा मिलेगा, ठीक है। uh, जो फीमेल्स है आपकी लाइफ की, चाहे वो आपकी लवर हो, चाहे आपकी मदर हो, चाहे आपकी बहन हो, ठीक है, उनसे आपको बहुत मदद मिलेगा, वो आपको बहुत सपोर्ट करेंगे फाइनेंशियली, मेंटली, इमोशनली, उनके साथ आप बहुत कनेक्टेड फील करेंगे एंड उनके वजह से आप लाइफ में इनकरेज्ड फील कर पाएंगे, मोटिवेटेड फील कर पाएंगे एंड अपने लाइफ को ऑप्टिमिस्टिक वे में देख पाएंगे, जो आप अभी बिगर पिक्चर में नहीं देख पा रहे हो। अभी यू आर लाइक कि ठीक है, मेरे सपने पूरे नहीं हो सकते, मेरी इच्छा ही पूरी नहीं हो सकती, मेरे साथ ऐसा ही होता है, ठीक है। बट September मंथ से आपको नज़र आएगा कि नहीं, लाइफ आप जैसा चाहते हो वैसा बन सकता है, बट हाँ, टाइम की बस डिफरेंसेस होती हैं कि कभी जल्दी मिल जाए, कभी बाद में मिले।
ठीक है। और लव लाइफ में तो ज़रूर से ज़रूर मुझे दिख रहा है यूनियन, रोमांस, कमिटमेंट और शादी पक्का होने के भी चांसेस हैं आपके सितंबर मंथ में। ग्रुप नंबर वन, अगर आप शादी करना चाहते हो, चाहे वो अरेंज हो चाहे वो लव हो, बात पक्की होने की चीज़ें यहाँ दिख रही है कि फैमिली में बात जाना और फैमिली का परमिशन मिलना, इस तरीके की एनर्जी यहाँ दिख रही है, ठीक है। और सिंगल भी हो, डेटिंग स्टार्ट करोगे आप सितंबर मंथ में, डेफिनेटली डेफिनेटली कोई आपको प्रपोज करेगा, और प्रपोज ना भी करे तो म्यूचुअल इंटरेस्ट की वजह से आप डेटिंग स्टार्ट करेंगे अगर आप एकदम सिंगल हैं तो। और रिलेशनशिप में है तो जिनके साथ आप हैं ऑलरेडी उनके साथ आपकी चीज़ें और भी गहरी होंगी और भी डीपन होगा। आप दोनों ट्रिप्स पे जाएंगे, ठीक है, आप दोनों ज़्यादा फ्रीक्वेंट डेट्स भी जाएंगे, आप दोनों एक दूसरे के साथ बहुत सेलिब्रेट करेंगे। कुछ लोगों तो मुझे दिख रहा है कि आपकी एनिवर्सरी भी आने वाली है सितंबर मंथ में, कुछ लोगों के मुझे एनर्जी दिख रही है, तो you will definitely celebrate it from within. ऐसा नहीं लगेगा कि सेलिब्रेट नहीं कर पाए, तो एनिवर्सरी में आपका सब कुछ सही होगा, ठीक है। सितंबर में मंथ में आप लोगों में से बहुत लोगों की बर्थडेज भी दिख रही है, तो इस साल का बर्थडे, इस साल का कोई भी एनिवर्सरी हो आपका, मैरिज एनिवर्सरी, लव एनिवर्सरी, काम का एनिवर्सरी, वो एनिवर्सरी आपके लाइफ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट एंड सबसे यादगार, मतलब खुशियों के साथ वाला जो यादगार साल होगा, जो मंथ होगा, जो एनिवर्सरी होगा, वो आपका होगा ये वाले साल का, ठीक है। मार्क माय वर्ड्स, ये चीज़ यहाँ दिख रही है, बहुत प्यार नज़र आ रहा है, ठीक है। तो definitely you will feel encouraged, you will feel loved, you will feel relieved, you will feel healed, you will feel positive, ठीक है, by the end of the September month, ठीक है। आपका ऐसा फील होगा कि आपके जो अपने हैं, आपका जो परिवार है, जो आपके लवर हैं, आपके जो दोस्त हैं, वो सब आपके और भी करीब आ गए हैं, अब आप अकेले नहीं हो, ठीक है। You can handle the situation, ऐसी एनर्जी यहाँ पर दिख रही है for the month of September, group number one, ठीक है। चलिए, we have the garden and the gate number 30. We have the thinking man number 46. We have magician and the mirror, ठीक है, हम्म, ओके, यस। तो मुझे यहाँ दिख रहा है कि आपने अब तक जो भी अच्छे कर्म किए हैं उसका इंस्टेंट रिजल्ट आपको सितंबर मंथ में कुछ तो मिलेगा ही। कुछ गुड न्यूज़ आ रही है। सबसे बड़ी चीज़ आपकी ज़िंदगी की हीलिंग, जो कहीं ना कहीं अभी मिसिंग है लाइफ से, स्टेबिलिटी मिसिंग है, डायरेक्शन लेस चल रही है आपकी लाइफ, आपको समझ नहीं आ रहा कब क्या क्या होने वाला है, मन में ज़िंदगी जी रहे हो, मन में सुख शांति नहीं है, ठीक है, चैन नहीं है, ये चीज़ दिख रही है, वो चैन आपको मिलेगा, ठीक है। जिसकी विश कर रहे हो वो विश पूरी होगी आपकी, एंड आपके ज़िंदगी से ओवर थिंकिंग, नेगेटिविटी, बार बार सोचना, चीज़ों को लेके पड़े रहना, ये एनर्जी आपकी चली जाएगी, ठीक है। तो बहुत अच्छी एनर्जी दिख रही है क्योंकि हीलिंग हो रही है, और हीलिंग जब होगी तो ऑटोमेटिकली आपके लाइफ में सब कुछ अच्छा होना शुरू होगा। आप सारी चीज़ों के लिए, सारी चीज़ों के लिए ग्रेटफुल होना शुरू कर देंगे, सारी चीज़ों के लिए अच्छा महसूस करना शुरू कर देंगे, ठीक है, which is the most important thing. ये चीज़ यहाँ पर नज़र आ रही है, ठीक है। चलिए, We have it's up to you. तो देखिए यहाँ पर आपको एंजल्स एक चीज़ बताना चाह रही है कि आप जो चाह रहे हो ना वो आपको मिल के रहेगा। तो अगर आपने कोई टाइम लिमिट बना कर रखा है कि मुझे इतने वक्त में ही चाहिए, तो उतने वक्त में अगर नहीं मिल पाता है तो ये मत समझिएगा कि कभी नहीं मिल पाएगा, ठीक है। चीज़ें आपके लाइफ में लेट से आ सकती है लेकिन आएंगी ज़रूर अगर आप उस चीज़ों पे विश्वास रखेंगे तो, ठीक है। आपके ऊपर है आपकी ज़िंदगी आपको कैसे क्रिएट करनी है। So you have the power to manifest many great things in your life, ठीक है। ये आपको कहीं ना कहीं यूनिवर्स का डायरेक्ट मैसेज मिल रहा है कि अपने मैनिफेस्टेशन पे विश्वास रखो, ठीक है। हो सकता है कि टाइम के बाद मिले, जो हो सकता है एक साल में चाहिए आपको वो हो सकता है तीन साल बाद आपको मिले, लेकिन मिलेगा। लेकिन आपको कांस्टेंट वे में बिलीफ रखना होगा। अगर आप ऐसा सो, आपने सोच लिया कि एक साल में मुझे नहीं मिल पाया तो अब मेरे को पॉजिटिव होना नहीं है, तो that will again attract negativity in your life, जो कि अगेन आपके ऊपर निर्भर कर रहा है। तो आपके ऊपर आपकी ज़िंदगी की बहुत सारे चीज़ें, बहुत सारे मैजिक डेफिनेटली डिपेंड कर रहा है। रोमांस, वाओ, September मंथ आपके लव लाइफ के लिए भी बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंट होगा, ठीक है, क्योंकि मुझे यहाँ दिख रहा है कि definitely you will find your true love, ये एनर्जी मुझे आ रही है, ठीक है। जिस इंसान के साथ आप रिश्ते में हो, अगर उन, उनको आपसे प्यार भी नहीं है या उनके साथ आपकी प्रॉब्लम भी चल रही है ना, उनके दिल में आपके प्रति प्यार आएगा, सच्चा वाला, उनको रियलाइजेशन आएगा, ऐसे फीलिंग दिख रही है। और सिंगल हो तो सच्चा प्यार आपको मिल के ही रहेगा, आप मिल जाओगे अपने ट्रू लवर से, आपके सोलमेट से इस September के महीने में, ठीक है। एकदम guaranteed guaranteed confirmation from your spirit guides, okay. दो चीज़ों पे ध्यान रखो September मंथ में, काम वाम सब सब करो, लेकिन अगर प्यार मिल रहा है, कोई आपके लिए सच में एफर्ट्स डाल रहा है, कोई आपको स्पेशल फील करवा रहा है, कोई आपको इंपॉर्टेंस दे रहा है, तो appreciate that, be grateful for that person, for their love, ठीक है। एंड इन एक्सेप्टिंग एनर्जी में रहो। और दूसरी चीज़, अपने मैनिफेस्टेशन पे ध्यान दो, टेंशन कम लो, प्रैक्टिकली सोचना शुरू करो और अपने लाइफ को लेकर अच्छा अच्छा अफिल्म करो। ये दो काम आपको September के महीने में करना है, group number one, okay. So guys, ये थी आप लोग की रीडिंग। आई होप कि आपको पसंद आया। अगर पसंद आए तो please do like, comment, share and subscribe guys. And claim करना ना भूलिएगा रीडिंग को, कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, ताकि आप क्लेम कर सको और आपके साथ ये सारी चीज़ें हंड्रेड एंड टेन परसेंट हो जाए, पॉजिटिव चीज़ें September के मंथ में। सो मैं मिलती हूँ आप लोग को नेक्स्ट वीडियो में गाइस, तब तक के लिए bye bye group number one. Hello group number two, अगर आपने अपने सन मून या राइजिंग साइन के अकॉर्डिंगली या फिर इंट्यूटिवली ग्रुप टू को चूज़ किया है, तो देख लेते हैं September के महीने में आपकी किस्मत में क्या लिखा है, क्या आकर्षित कर रहे हो आप इस नए महीने में और आपकी ज़िंदगी में क्या-क्या चीज़ें हो सकती हैं। सो ये डिटेल रीडिंग होगी, टाइमलेस रीडिंग है, आप सभी के लिए आप सब देख सकते हो। पेड पर्सनल रीडिंग के लिए बाकी डिटेल्स के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करें, व्हाट्सअप नंबर सब कुछ गिवन है, आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो। चलिए, जब तक मैं रीडिंग स्टार्ट कर रही हूँ आप लोग प्लीज़ पॉजिटिव रहिएगा।
We have Temperance, we have Four of Swords, we have Queen of Swords, we have a Seven of Wands, we have King of Swords. Wow. Bottom of the deck से we have the World card. So group number two, SEPTEMBER के महीने में आपकी ज़िंदगी में क्या होने वाला है, चलिए डिटेल में जानते हैं। सबसे पहली चीज़ यहाँ मुझे नज़र आ रही है कि आपका बहुत बड़ा कोई एक रुका हुआ काम, ठीक है, कोई एक बहुत बड़ा you know बुरा इवेंट या हादसा रुकेगा, होते होते नहीं होगा, ठीक है। तो मुझे यहाँ पर सबसे पहली चीज़ नज़र आ रही है कि अगर आपका कोई काम रुका था, पैसे रुका था, या फिर आपका रिश्ता रुक गया था, या फिर आपका रिश्ता टूटने वाला हो, लीगल इश्यूज चल रहे हो मैरिज, मैरिज में, ठीक है, रिश्ता टूटने वाला था, तो ये सारी चीज़ों से आप बच जाओगे। कुछ ऐसी चीज़ें ज़रूर होंगी जैसे चीज़ें आपकी रिजॉल्व होंगी, रुका हुआ काम आपका बन जाएगा, जिसकी आप बहुत सालों से वेट कर रहे हो वो चीज़ बन जाएगी, ठीक है। कोई चीज़ हो सकता है कि आपने बुकिंग कर रखी हो, जैसे कि अपना घर आपने ले रखा हो बट घर बन नहीं पा रहा था, घर आपको मिल नहीं रहा था, वो घर आपको मिलेगा। तो इस तरीके की चीज़ें, पढ़ाई आपकी रुक गई थी, पढ़ाई नहीं हो पा रही थी, फेल हो रहे होते जा रहे थे, ठीक है, बैकलॉग आ रहा था बार बार, ठीक है, ग्रेजुएशन कंप्लीट नहीं हो रहा था, कोर्स कंप्लीट नहीं हो रहा था, तो इस तरीके की चीज़ें मुझे दिख रही है कि जो नहीं हो पा रहा था, ठीक है, आप मेहनत किए जा रहे थे, ट्राई किए जा रहे थे, उम्मीदें लगा के बैठे थे, बट कोई उसमें चेंज ही नहीं है, ठीक है, तो वो चीज़ आपकी अब होगी, ठीक है, वो फ्लो आपकी ज़िंदगी में वो आएगा। वेटिंग टाइम आपकी ज़िंदगी का ख़त्म होता हुआ नज़र आ रहा है, ठीक है, ईश्वर ने आपकी सुन ली है। तो मुझे दिख रहा है यहाँ पर क्लियरली ग्रुप नंबर टू कि आपके लाइफ में फ्लो आएगा, ठीक है। मुझे यहाँ दिख रहा है कि आपको मैक्सिमम टाइम आपने देखा होगा कि संघर्ष आपको ज़्यादा करना पड़ा है, चीज़ें ईजीली आपके हाथ में नहीं आती, चीज़ें इसीलिए आपके साथ होती नहीं है। जो आप उम्मीद रखते हो, विश करते हो, ईजीली कुछ भी नहीं होता आपके लाइफ में, बल्कि उसका उल्टा होता है। और आपको हमेशा ऐसा फील होता है कि आपको हमेशा जो रिजल्ट आनी चाहिए उसका फिफ्टी परसेंट ही आपको मिलता है, ठीक है। तो मुझे यहाँ लग रहा है कि जो स्ट्रगल पीरियड है आपका और आपका जो रुकावट था ज़िंदगी का, वो ख़त्म होने वाला है SEPTEMBER के महीने में ही। और SEPTEMBER के महीने से आपकी ज़िंदगी में एक बैलेंस आएगा, ठीक है, एक डिवाइन बैलेंस, ठीक है। और ये बैलेंस आपको वो सारी चीज़ें वापस लौटाएगा जिसके आप हकदार हो, जिसके लिए आपने मेहनत करी है, जो चीज़ आप लिटरली डिज़र्व करते हो बट अब तक आपको मिल नहीं पाई थी। तो SEPTEMBER मंथ में बहुत सारे गुड न्यूज़ आपको मिलेंगे ग्रुप नंबर टू। बहुत सारी अचानक से मैजिक मिराकल्स वाले, मैजिक वाले मोमेंट्स आपके लाइफ में होंगे जो हो सकता है आपने एक्सपेक्ट भी ना करा हो, और आपको लगेगा भी कि ये क्या हो रहा है, ये कैसे हो रहा है। तो सितंबर मंथ आपके लाइफ का बहुत जल्दी जल्दी बीतेगा एंड बहुत ज़्यादा बिजी तरीके से बीतेगा, ठीक है। क्योंकि मुझे यहाँ दिख रहा है कि आपके लाइफ में अच्छी चीज़ें होती चली जाएंगी, होती चली जाएंगी, होती चली जाएंगी सितंबर के महीने में, और आपको ज़्यादा सोचने का या इवैल्यूएट करने का भी मौका नहीं मिलेगा, ठीक है। तो रीयूनियन भी मुझे यहाँ दिख रहा है। मुझे लग रहा है कि जिसके लिए आपने दिल से चाहा, जिसके लिए मेहनत करी, वो काम बनता हुआ, उस पर सक्सेस मिलता हुआ, उस पर पहचान मिलता हुआ, ठीक है, आ, उसमें जीत आ, मिलती हुई मुझे नज़र आ रही है, जस्टिस मिलती हुई आपको नज़र आ रही है, ठीक है। मुझे नज़र आ रहा है आपके लाइफ में एक फ़्लो आता हुआ, बैलेंस बनता हुआ, इक्विलिब्रियम होता हुआ, यानी कि जो आपने दिया वो आपको इन रिटर्न भी मिला यूनिवर्स की तरफ से। ये एनर्जी यहाँ पर दिख रही है, ठीक है। और करियर में सक्सेस डेफिनेटली, स्टडीज़ में आपके सक्सेस नज़र आ रही है, ठीक है। अगर आप एम्प्लॉयमेंट भी हो, मार्क my word, सितंबर महीने में ज़रूर आपको जॉब मिलेगी अगर आप कोशिश करो, गारंटीड मिलेगी, ठीक है। आपका आपको रैंक मिलेगा, प्रमोशन मिलेगा। इस तरीके की एनर्जी यहाँ पर बहुत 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 ज़्यादा नज़र आ रही है। तो सितंबर मंथ आप इस तरीके से देख सकते हो कि आपको ज़्यादा कुछ करना नहीं पड़ेगा। सितंबर मंथ में ऑटोमेटिकली आपके लाइफ में बहुत सारी अच्छी चीज़ें होती चली जाएंगी, होती चली जाएंगी, और आप बस उस चीज़ को अप्रिशिएट करने में यानी इंजॉय करने में बिजी रहोगे ज़्यादातर, ठीक है। ये चीज़ मुझे यहाँ दिख रही है। तो बहुत ज़्यादा हैप्पी अबंडेंट फील करेंगे आप for the month of in the month of September. And आपको ज़रूर हंड्रेड एंड टेन परसेंट भगवान के प्रति विश्वास आपका सितंबर महीने में और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा, क्योंकि आपको ऐसा फील होगा कि भगवान ने मेरी सच में सुन ली है, जो मुझे अब तक नहीं मिल पाया था वो मुझे आ, इस महीने मिल गया। ऐसी वाली वाइब आपको मिलेगी, ठीक है। तो आपका जो फेथ है टुवर्ड्स गॉड वो बहुत ज़्यादा बढ़ेगा, ओके। एंड आप पहले से भी ज़्यादा फ्यूचरिस्टिक हो पाएंगे। चलिए और भी कार्ड्स देखते हैं। We have attachment number five, we have happy family number four, we have all tied up number twenty three. Okay, so देखिए यहाँ पे एक चीज़ मुझे और एक नज़र आ रही है कि आपकी हार्ट चक्रा भी हील होगी सितंबर महीने में। सो, मुझे यहाँ दिख रहा है कि आप पहले से ज़्यादा इमोशनली चीज़ों को लेकर सोच पाएंगे, समझ पाएंगे। सितंबर मंथ में कुछ लोग आपसे माफ़ी मांगेंगे, आप कुछ लोगों से माफ़ी मांगोगे। एंड मुझे लग रहा है कि आपके जो पर्सनल रिलेशनशिप्स हैं, ठीक है, या पब्लिक रिलेशनशिप्स हैं, वो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा सुधरेंगे। कम्युनिकेशन में आप बहुत ज़्यादा सुधार ला पाएंगे, आप अपनों से बहुत अच्छे से बात कर पाएंगे, एक्सप्रेस कर पाएंगे, अपने सिचुएशन को शेयर कर पाएंगे, लोग आपको समझ पाएंगे, आपसे जुड़े हुए, ठीक है। फैमिली डिस्प्यूट्स अगर हैं वो सॉल्व होते हुए नज़र आ रहे हैं। लीगल इश्यूज़ भी अगर मैरिड लाइफ में वो भी सुधरते हुए, आपके हस्बैंड वाइफ के साथ आपके सिचुएशन सुधरते हुए नज़र आ रहे हैं, ठीक है। एंड uh, अगर एज सच कोई प्रॉब्लम नहीं है आपका तो डेफिनेटली मुझे लग रहा है कि जो अटैचमेंट्स है जो कि आपको लाइफ में आगे बढ़ने नहीं दे रही है, ठीक है। किसी के influence, black magic influence, evil eye है आपके ऊपर, या आपके ऊपर कोई you know, अ, कोई नेगेटिविटी है, या फिर आपका, आपका कोई बुरा हैबिट है जो कि आपको लाइफ में ग्रो करने नहीं दे रहा, तो उन बुरे हैबिटों से आप निकल पाओगे, आपको पाथ नज़र आ जाएगा कि कैसे आपको निकलना है, ठीक है। किसी की इन्फ्लुएंस है, ठीक है, कोई आपका बुरा चाहता है तो उनके साथ आपकी, अ, डिस्कनेक्टिविटी हो जाएगी। सो, ये मुझे यहाँ दिख रहा है कि सालों भर का जो सफरिंग है आपका, जिसको आप ख़त्म करना चाहते हो, वो फाइनली सितंबर मंथ में ज़रूर आपके थ्रू, अ, कोई मीडियम आएगा यूनिवर्स का, ठीक है। कोई ना कोई इंसान या किसी ना किसी रूप में आपको हेल्प मिलेगा सितंबर मंथ में। एंड सितंबर मंथ में आपके लाइफ में बहुत कुछ अच्छा होगा, बहुत कुछ अच्छा होगा, ठीक है। ये चीज़ मुझे यहाँ दिख रही है। आप ज़्यादा टाइम स्पेंड कर पाओगे अपने लव्ड वंस के साथ, चीज़ें आपकी बनेंगी। सो यू विल सेलिब्रेट, ठीक है। आपके लाइफ में गुड न्यूज़ आएगा तो आप सेलिब्रेट करेंगे, पार्टी रखेंगे या मिठाई खिलाएंगे, इस तरीके की एनर्जी दिख रही है, ठीक है। चलिए, कुछ लोगों के लिए आप कंसीव भी करेंगे। अगर आप मैरिड हो और आपको बेबी चाहिए था बट हो नहीं पा रहा था, उम्मीद लगा के बैठे हो साल साल भर, तो सितंबर मंथ में डेफिनेटली गुड न्यूज़ आएगा फैमिली में, ठीक है। या फिर अगर आपके फैमिली में भी कोई ऐसा है जो वेट कर रहा है कंसीव करने का, तो उनको खुशखबरी मिलेगी, ठीक है। तो आपके फैमिली भी बहुत हैप्पी रहेगी, इंजॉय करेगी, ये चीज़ यहाँ दिख रही है। किसी, आ, you know एग्जामिनेशन में सिलेक्शन की भी एनर्जी यहाँ दिख रही है, अ, ग्रुप नंबर टू। और अगर आप मेडिकल फील्ड से हैं या पैरामेडिक्स में हो तो, या फिर आर्टिस्टिक फील्ड में हो, एंटरटेनमेंट फील्ड में हो, तो उस इन सारे फील्ड्स का और भी ज़्यादा बेनिफिशियल आपको, मतलब बेनिफिट आपको होगा अगर आप इन सारे प्रोफेशन से बिलोंग करते हो तो सितंबर मंथ आपके लिए बहुत लकी रहेगा, ठीक है। परफेक्ट टाइमिंग, यस डेफिनेटली मैं वही बता रही थी, देखिए वही आ गया कि डिवाइन टाइमिंग आपके लाइफ का आ रहा है, अलाइनमेंट का टाइम आपके लाइफ में आ रहा है। अब आप अबंडेंस रिसीव करने के मोड पे आ जाओगे और आप देखोगे कि सितंबर महीने से आपकी लाइफ ना एक्सेलरेट हो जाएगी, भागने लगेगी, हर एक चीज़ में तरक्की आपको नज़र आएगी, ठीक है। ये चीज़ मुझे यहाँ दिख रहा है। आपकी अगर कोई हेल्थ इश्यूज़ भी है वो भी ठीक होना शुरू हो जाएगा सितंबर के महीने से, ठीक है। We have remain positive, yes यहाँ पे आपको बताया जा रहा है कि पॉजिटिव रहिए, ठीक है। जितना पॉजिटिव रहेंगे उतना आपके लाइफ में अच्छा होगा, ओके। सो सितंबर मंथ में आपको दो काम करना है, मैं आपको बता देती हूँ। एक तो सबसे पहली चीज़ है कि जो मैंने आपको बताया कि आपका you know struggle period, waiting time ख़त्म हो रहा है, उस पर विश्वास कर लीजिए। एंड दूसरा पॉजिटिव रहना है आपको बस, ठीक है। मतलब अगर आपके लाइफ में अच्छा भी हो रहा है ना सितंबर मंथ में, तो आपको डाउट नहीं करना है कि मेरे साथ क्यों अच्छा हो रहा है, अगर अच्छा हो रहा है तो क्या कुछ दिन बाद बुरा होगा, ठीक है। इतना कुछ सोचना नहीं है, अच्छा हो रहा है होने दीजिए, इंजॉय कीजिए उस चीज़ को, अप्रिशिएट उस, उस चीज़ को कीजिए, ग्रेटफुल रहिए उस चीज़ के लिए, ठीक है। क्यों सोचना आकि आगे क्या होने वाला है, ठीक है। तो सितंबर मंथ बेस्ट मंथ रहेगा आपके लिए, मुझे ये चीज़ तो नज़र आ ही रही है क्योंकि डिवाइन टाइमिंग आ रहा है। डिवाइन टाइमिंग में बहुत सारी चीज़ें होंगी जो अब तक रुकी हुई थी आपके ज़िंदगी में, अब ये कुछ भी हो सकता है, ठीक है। एंड डेफिनेटली अबंडेंस आप रिसीव कर रहे हो सितंबर के महीने में, which is guaranteed. So guys ये थी आप लोग की रीडिंग, आई होप आपको पसंद आएगा। पसंद आए तो please to like, comment, share and subscribe. मैं मिलती हूँ आप लोग को नेक्स्ट वीडियो में गाइज, तब तक के लिए बाय बाय ग्रुप टू।